इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे formation of P N junction and depletion region और लेयर। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले आते हैं कि ये फॉर्म कैसे होता है P-N Junction, इसको समझते हैं थोड़ा सा, ठीक है। तो जो P-N Junction फॉर्म होता है वो ऐसा नहीं है कि हम, है ना, एक पी टाइप मटेरियल लेते हैं, एक एन टाइप सेमीकंडक्टर लेते हैं और दोनों को मिला देते हैं, तो इस तरह नहीं होता है ना। तो इस तरह आप इसको कैसे भी ज्वाइंट नहीं कर सकते हो। तो जब इसको P-N Junction हम जब बनाते हैं वो कैसे बनाते हैं, एक सिलिकॉन का या जर्मेनियम का बेस होगा, ठीक है। तो ये प्योर पूरा सिलिकॉन का है, ठीक है। इधर से हम एन टाइप इम्प्योरिटी जो है, ठीक है, यानी जो पेंटावेलेंट है, ठीक है, तो इधर पी टाइप है तो इधर पी टाइप कर देते हैं, चलो। तो यहाँ इधर से पी टाइप इम्प्योरिटी को, इम्प्योरिटी एटम है वो इसमें हम डिफ्यूज़ कराएंगे, है ना, डोप कराएंगे, और इधर से कराएंगे एन, एन टाइप इम्प्योरिटी को, ठीक है। तो इधर से इस तरह कराएंगे। तो पहले ये सिलिकॉन था, इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर था, जब पी टाइप इम्प्योरिटी ऐड कराया तो इधर आपके पी टाइप है ना वो एटम आ गए, ठीक। तो इधर से आपके एन टाइप आ गए, तो ये बन जाएगा पी टाइप और ये बन जाएगा एन टाइप। तो बेस एक ही रहेगा सिलिकॉन या जर्मेनियम का, और इस तरह से एक ही पीस पे हम दो तरह की डोपिंग कराते हैं। तो पी टाइप सेमीकंडक्टर की कराई और इधर से फिर हमने एन टाइप की कराई, ठीक है। और बीच में एक यहाँ पर क्या बन गया, एक बाउंड्री हो गई कि इधर से इधर पी एन है, पी है, और इधर से इधर देखेंगे तो एन है, है ना। तो यहाँ से अगर इधर जाते हैं तो एन वाला शुरू हो जाता है, एन लेयर, और इधर से देखते हैं तो पी लेयर स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। तो इस तरह का ये हमारा ये फॉर्म हो गया। अब क्या है, अब इसके फॉर्म होने के बाद से अब यहाँ पर अब कुछ डिफ्यूजन स्टार्ट होता है। अब इधर देखो, इधर जो मेजोरिटी कैरियर हैं इलेक्ट्रॉन्स की है, इधर मेजोरिटी कैरियर जो है होल्स के हैं। तो होल्स जो हैं वो इधर साइड में मूव करना शुरू कर देते हैं, और जो इलेक्ट्रॉन है जो डॉट में दिखाया गया है यहाँ पर, ये इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन को रिप्रेजेंट करने के लिए हम या तो इस तरह का यूज़ कर लेते हैं या इस तरह का डार्क डॉट यूज़ कर रहे हैं। होल को रिप्रेजेंट करने के लिए या तो प्लस लिख देते हैं या है ना एक इस तरह की डॉट, है ना, होलो डॉट का यूज़ करते हैं। तो इस तरह का है। हाँ जी, तो जो इलेक्ट्रॉन है वो इधर मूव करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ग्रेडियंट है दोनों का, है ना, तो इधर होल्स मेजोरिटी में है, इधर ये आपके इलेक्ट्रॉन मेजोरिटी में है। तो होगा क्या, इलेक्ट्रॉन जो है इधर मूव करना शुरू करते हैं और होल्स इधर मूव करना शुरू करते हैं। तो उससे क्या होता है, तो सबसे पहले जो ये बाउंड्री है, है ना, बाउंड्री वाल है, इधर पी टाइप है, इधर एन टाइप है। तो जो एन टाइप में जो बाउंड्री के है ना नियर बाई हैं, ये क्या करते हैं, ये एक दूसरे के साथ जब इधर आएगा इलेक्ट्रॉन तो होल के साथ क्या हो जाएगा, रिकम्बाइन हो जाएगा, रिकम्बाइन हो गया। ऐसे ही ये वाला इसके साथ रिकम्बाइन हो गया, तो दोनों क्या हो गए, डिसअपियर हो गए। जब रिकम्बिनेशन होता है, इलेक्ट्रॉन और होल जब आपस में मिलते हैं तो दोनों क्या हो जाते हैं, रिकम्बाइन हो जाते हैं। तो रिकम्बाइन होंगे तो बॉन्ड फॉर्म करते हैं और डिसअपियर हो जाते हैं, हैं। ऐसे यहाँ पर ये डिसअपियर हो गया, ये इधर डिसअपियर हो गया, ये इसके साथ बॉन्ड बना लिया, डिसअपियर हो गया, इधर ये बॉन्ड बना लिया तो डिसअपियर हो गया, ठीक है। तो अब अगर आप इधर देखेंगे तो यहाँ पर क्या है, इधर है सारे के सारे नेगेटिव चार्ज पार्टिकल, है ना, नेगेटिव चार्ज पार्टिकल है जो इनको एक तरह से जब यहाँ पर देख रहे थे तो इनके साथ एक होल था, है ना, तो नेगेटिव और होल एक दूसरे को कंपनसेट कर रहे थे। अब क्या हो गया, अब इधर सारे के सारे नेगेटिव रह गए, अब यहाँ पर कोई होल नहीं है, है ना। ऐसे इधर देखेंगे तो इधर सारे के सारे पॉजिटिव आयन है और इधर कोई इलेक्ट्रॉन नहीं है, है ना। तो अब ये क्या है, ये यहाँ पर एक फील्ड, इलेक्ट्रिक फील्ड स्टेब्लिश कर देंगे। तो इधर साइड में नेगेटिव फील्ड बनेगा यहाँ पर, और जो इधर पॉजिटिव वाले हैं इधर है ये पॉजिटिव इलेक्ट्रिक फील्ड, है ना, एक यहाँ पर स्टेब्लिश हो जाएगा। तो अभी ये फील्ड जो है ये अभी वीक है, और जो इलेक्ट्रॉन का जो एक तरह से जो मूवमेंट है इधर साइड में वो अभी भी चल रहा है। तो अभी एक और ले लेते हैं, इसको इसके साथ बॉन्ड बना दिया, है ना, ये और ये बॉन्ड बना दिया, इसके साथ इसने बॉन्ड बना दिया, ठीक है, यहाँ पर इसने बॉन्ड बना लिया इलेक्ट्रॉन, है ना, और यहाँ पर ये वाला जो है इसके साथ बॉन्ड बना दिया। तो अब यहाँ पर देख रहे हैं, ठीक है, इसको मैं ज़रा इधर बना देता हूँ। हम्म, तो ये माइनॉरिटी कैरियर है, रूम टेम्परेचर पे कुछ बॉन्ड ब्रेक होते हैं तो एक होल और एक इलेक्ट्रॉन, है ना, ये माइनॉरिटी कैरियर है। इधर एन टाइप में होल और पी टाइप में इलेक्ट्रॉन, ये यहाँ पर डॉट देख रहे हो, ये माइनॉरिटी कैरियर है। तो अब क्या हुआ, अब इसके बाद अब यहाँ पर इलेक्ट्रॉन जो है, जो सॉरी जो नेगेटिव चार्ज है, है ना, अब वो हो गए, ठीक है, तो नेगेटिव फील्ड यहाँ पर स्ट्रॉन्ग हो गया, इधर जो है पॉजिटिव फील्ड जो है वो स्ट्रॉन्ग हो गया, ठीक है। तो अब क्या होगा, अगर आप होल कोई इधर से इधर आने की कोशिश करेगा तो ठीक है, नेगेटिव वाला तो सपोर्ट करेगा, अटैक करेगा, पर जो पॉजिटिव वाला है, क्योंकि होल पे क्या है, पॉजिटिव चार्ज है और इधर क्या है, पॉजिटिव फील्ड है, तो ये क्या करेगा, एक दूसरे को रिपेल करेंगे। तो ये इधर आना चाहेगा तो ये वापस ये क्या कर देगा इसको, है ना, डिपेल कर देगा इधर, ठीक है, तो इधर वापस चला जाएगा। ऐसे ही जब इलेक्ट्रॉन को इधर मूव करने की कोशिश करेगा तो इधर अब एक स्ट्रॉन्ग नेगेटिव फील्ड है और ये क्या करेगा, ये इसको इधर वापस पुश कर देगा एन टाइप रीजन में, ठीक है। तो अब जो ये एक तरह से जो मूवमेंट हो रहा था इलेक्ट्रॉन और होल का, अब ये क्या हो गया, ये स्टॉप हो गया। स्टॉप किस वजह से हो गया, ये जो अब यहाँ पर एक इलेक्ट्रिक फील्ड जो एस्टेब्लिश हुआ है, है ना, इन दोनों के बीच में, ठीक, इस वजह से अब ये क्या है, एक दूसरे की तरफ अब ये डिफ्यूज़ होना बंद कर देंगे, ठीक है। तो जब डिफ्यूज़ होना बंद कर देंगे तो अब कोई मूवमेंट नहीं रहेगा किसी भी चार्ज कैरियर का। और जो ये रीजन है है ना, इधर नेगेटिव इधर पॉजिटिव। अब ये रीजन है इसमें कोई भी फ्री चार्ज कैरियर स्टे नहीं करता है, ठीक है। तो होल जो है, होल को ये पॉजिटिव जो फील्ड है ये इधर पी टाइप में इसको वापस पुश कर देता है, और इधर जो इलेक्ट्रॉन है ये जो नेगेटिव फील्ड है इधर वाला, ये इसको इधर पुश कर देता है एन टाइप में। तो हम यहाँ पर कोई फ्री चार्ज कैरियर नहीं रहता, तो इसलिए इसका नाम पड़ा हुआ है Depletion रीजन, है ना। तो Depletion रीजन में क्या है, Depletion रीजन डिपेल करती है फ्री चार्ज कैरियर को, है ना, इसलिए इसका नाम हो गया Depletion रीजन, ठीक है। तो यहाँ पर भी यही शो किया हुआ है, तो यहाँ पर ये वाला जो पार्ट है ये इसको नाम दे दिया है Depletion रीजन, ठीक। अच्छा जी, तो अब ये जो यहाँ पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड है और ये जो फोर्स क्रिएट करता है, है ना, जब जैसे कि आपका इलेक्ट्रॉन इधर आया, इसको वापस फोर्स कर गया इधर, है ना, वापस एन टाइप में पहुंचा दिया, तो इस फोर्स को हम एक तरह से लेते हैं जैसे कि ये है एक बैरियर, है ना, या इसको बोलते हैं स्पेस चार्ज रीजन। तो इसके बहुत सारे नाम हैं, है ना, इसकी प्रॉपर्टी के ऊपर। तो अब वो कौन कौन से नाम हैं, तो Depletion रीजन है क्योंकि ये कोई फ्री चार्ज कैरियर को यहाँ पर स्टे नहीं करने देता है, ठीक है। और इलेक्ट्रॉन के लिए ये बैरियर की तरह है, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन के पास इतनी एनर्जी नहीं है कि ये इसको क्रॉस करके चला जाए, तो इसको, है ना, बैरियर पोटेंशियल भी बोलते हैं, ठीक। तो ऐसे ही यहाँ पर इसके कई सारे नाम हैं, अब उसको हम आगे देखेंगे। तो जो P-N Junction है, तो डायोड भी P-N Junction है, है ना, सिंपली एक P-N Junction है। तो इधर हम कनेक्ट कर देते हैं, एक टर्मिनल इधर लगा देंगे, एक टर्मिनल इधर लगा देंगे, है ना, तो ये बन जाएगा हमारा डायोड। तो अब देखते हैं P N junction diode under no bias. तो जब अंडर नो बायस है तो कोई वोल्टेज अप्लाई नहीं कर रहे, तो ये केस बनता है, है ना, तो कोई वोल्टेज हम अप्लाई नहीं कर रहे हैं एक्सटर्नली। तो उस केस में जो Depletion रीजन है, है ना, या डिप्लेशन लेयर, तो ये क्यों है, क्योंकि ये, है ना, डिपेल करती है किसको, मोबाइल चार्ज कैरियर को, ठीक है, इस रीजन में स्टे नहीं होने देती है, तो इसलिए इसका नाम Depletion रीजन और डिप्लेशन लेयर बोलते हैं। दूसरा नाम है space charge region. This region has immobile electrically charge ion, तो इस वजह से इसका नाम है स्पेस चार्ज रीजन, ठीक है। इसको पोटेंशियल बैरियर और पोटेंशियल हिल भी बोलते हैं, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड जो है between the acceptor and donor ion, तो एक्सेप्टर वाले, ठीक है, तो एक्सेप्टर वाले और डोनर वाले आयन के बीच में जो हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड स्टेब्लिश होता है, इसलिए इसका नाम रख दिया पोटेंशियल बैरियर और पोटेंशियल हिल, ठीक है। तो इस तरह का है। तो P-N Junction डायोड हमने अभी यहाँ पर P N junction under no bias ये हो गया, और साथ में डिप्लेशन लेयर कैसे फॉर्म हुई वो हमें समझ में आ गया, है ना, ठीक है। तो इस वीडियो को और आगे देखते हैं इसमें क्या हम डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है। तो आगे हम डिस्कस करेंगे V I characteristic next lecture में। तो अभी इस वीडियो को यहीं रोकते हैं। तो आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करें प्लीज़, लाइक करें मेरा चैनल, है ना, सॉरी सब्सक्राइब करें मेरा चैनल और लाइक करें इस वीडियो को अगर आपको पसंद आई हो तो। चलिए, thank you.